Hello viewers, welcome back Farhat fashion. आज यहाँ पर हम लोग बनाएंगे ये कुर्ती जो कि आप लोग ने देखी होगी, डिज़ाइन इसकी कैसी होगी। तो चलिए इसके स्टार्ट करते हैं इसकी cutting and stitching. यहाँ पर फैब्रिक को हमने इस तरह से ओपन कर लिया हुआ है और जो भी हमारी कुर्ती की लेंथ है यहाँ पर मैंने फोर्टी फोर इंच यहाँ पर लेंथ ली। उस तरह से आपको यहाँ पर लेंथ को अपनी रखना है। इस तरह से अपने फैब्रिक को ओपन करके टू पार्ट में रख के अपनी लेंथ को ले लेंगे, ठीक है। फोर्टी फोर इंच पे मार्क करेंगे, बाकी एक्स्ट्रा का फैब्रिक जो होगा वो कट कर देंगे। यहाँ कुर्ती बनाने के लिए हमने डेढ़ मीटर का कपड़ा लिया हुआ है यानी कि फैब्रिक, और इसको इस तरह से सबसे पहले फोर पार्ट में यहाँ पे रखना है। और फिर उसके बाद आपको यहाँ पर से सबसे पहले हम लोग एक मार्क करेंगे शोल्डर्स का। शोल्डर्स का जो हमारा मार्क है वो सेवन इंच पे मार्क करेंगे और फिर उसके बाद एक मार्क और करेंगे सेवन पॉइंट फाइव इंच यानी कि, और फिर एक फिफ्टीन इंच पे, एक ट्वेंटी टू इंच पे, ठीक है। इस तरह से यहाँ पे मैंने तीन मार्क कर लिया हुआ है, थ्री मार्क इस तरह से आपको कर लेने हैं। मार्किंग हमने ये पूरी स्ट्रेट मार्क कर ली। फिर उसके बाद जो फर्स्ट मार्क है यहाँ पर अपना चेस्ट लेंगे। चेस्ट मैंने 9.5 इंच लगाया है, वेस्ट मैंने 8.5 इंच है और हिप मैंने यहाँ पर 9.5 इंच पे लगाया है, ठीक है। इस तरह से आपको शेप दे लेना है। और रहा हमारे आर्मोल्स, इस तरह से यहाँ पे आर्मोल्स को आपको मार्क करना है और ये आपको कर्व वाला स्केल ले लेना है, उसको यहाँ पर से आपको अपने आर्मोल्स को बना लेना है, ठीक है। और फिर उसके बाद एक मार्क और आपको बनाना है। फर्स्ट मार्क आपका बैक साइड में जाएगा और सेकंड मार्क हमारा फ्रंट वाले पार्ट में रहेगा, ठीक है। ये हमने यहाँ पर मार्क कर लिया हुआ है। अब हम यहाँ पर अपनी नेक की cutting कर लेते हैं। नेक की cutting के लिए यहाँ पर हमने फोर इंच पे एक मार्क किया और डी डीपनेस हमने यहाँ पर फाइव इंच पे ली है फ्रंट की, और मैंने बैक की फोर इंच पे ली है। इस तरह से टू मार्क पहले आपको बना लेना है स्क्वायर, और फिर इस तरह से अपने स्केल को रखना होगा कर वाले को, और दोनों दोनों जो आपके नेक होंगे उसको राउंड पे लगा लेना, ठीक है। फिर उसके बाद आपको यहाँ पर इस तरह से बैक वाले पार्ट को सिर्फ cutting करना है, क्योंकि हमारे फ्रंट और बैक दोनों साथ में cutting हो रहे हैं। तो हम लोग यहाँ पर से पहले बैक वाले पार्ट को हटा देते हैं। इस तरह से हमने साइड से फैब्रिक को अलग कर लिया है। अब यहाँ पर हम लोग ने बैक वाले पार्ट को हटा दिया। अब अपना फ्रंट ले लेते हैं। फ्रंट के लिए अब हमें यहाँ पर जो आपका नेक है उसको भी cutting कर लेंगे और हमारा आर्मोल्स है इसको भी cutting कर लेंगे।
यहाँ पर हमने इसको cutting कर लिया हुआ है। अब हम इसको ओपन कर लेते हैं। जो हमें साइड में कट देना है और जो डिज़ाइन बनानी है वहाँ पर से आपको बस अपने नेक के पास से हाई हाफ़ इंच आपको लेना होगा फैब्रिक एक्स्ट्रा। जैसे मैं पकड़ रही हूँ इसी तरह से आपको रखना है और इस तरह से इसको कट कर लेना है। cutting कर लेंगे हम यहाँ पर। इस तरह से आपको यहाँ पर cutting कर लेना है। ये हमारे दो पीस हो गए, यानी कि टू पार्ट हो गए हैं, ठीक है। अब हमें यहाँ पर कैसे इसे बनाना है तो चलिए ये हम आपको बताते हैं। सबसे पहले आपको इस तरह से फैब्रिक को ले लेना है। जितनी भी आपके ने लेंथ ली है उतना ही फैब्रिक आपको कट करना है। तो एक हम जो स्टेप कट करेंगे वो वन इंच पे कट करेंगे और जो दूसरी स्टेप कट करेंगे यानी कि टू इंच पे cutting करेंगे। तो वन इंच की जो स्टेप कट करेंगे तो वो हमारे जो ज़्यादा वाला पार्ट होगा उसमें हम लोग यहाँ पर लगाएंगे और जो हमने टू इंच की स्टेप को cutting करा है वो हम लोग कम वाले पार्ट पे लगाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर चलिए इसमें हम लोग कर लेते हैं, इसको जॉइंट कर लेते हैं। अब यहाँ पर हम लोग अपनी स्लीव्स की cutting करेंगे। स्लीव्स की cutting के लिए हमने फोर पार्ट में फैब्रिक को रख लिया हुआ है और टेन इंच पे इसकी लेंथ हमें जो स्लीव्स की लेनी है वहाँ पे मैंने मार्क कर लिया हुआ है। अब इसको हम लोग cutting कर लेते हैं और स्लीव्स की cutting कैसे करनी, बहुत सारे हमने वीडियोस डाले हुए हैं, आप उसमें फुल ट्यूटोरियल देख सकते हैं। यहाँ पर बस मैंने नॉर्मल सा ऐसे फैब्रिक को फोल्ड किया हुआ है और हमारे चेस्ट का जो चौथाई भाग आता है उसमें से हम एक इंच माइनस करके अपना यहाँ पर लगा देते हैं, ठीक है। ये मैंने अपनी स्लीव्स की cutting कर ली। अब हमें हमें जो स्लीव्स में डिज़ाइन बनानी है उसके लिए हमें फैब्रिक चाहिए। तो इस तरह से फैब्रिक को हमें टू पार्ट पे आ, करीबन दो टू इंच का लेना होगा, ठीक है। यहाँ पर से हमें टू इंच की टू इंच की स्ट्रिप हम टू पार्ट में cutting करेंगे। तो जैसे यहाँ पर मैंने को फैब्रिक को फोल्ड करके रखा था और एक साथ हमारे दोनों स्लीव्स की यहाँ पर स्टेप cutting हो गई है। तो इसे लगाना कैसे है तो चलिए ये भी हम देख लेते हैं। मैं आपको बताती हूँ। इस तरह से आपको फैब्रिक को फोल्ड करना है और अपनी स्लीव्स को लेना है और यहाँ से आपको रख के इस तरह से आपको ये ये वाला पार्ट बनाना है, ठीक है। तो चलिए हम इसको आपको stitching में समझाते हैं कैसे इसे बनाना होगा। अब हम यहाँ पर आ गए हैं अपनी stitching करने के लिए। तो यहाँ पर हमने ले लिया है गोटा पत्ती को, लेस को। तो इसे लगाना कैसे, ये हम लोग सबसे राइट वाले पार्ट में इसे लगाएंगे। तो आपको अपनी लेस को लेना है, इस तरह से लगाना है। तो जो हमने यहाँ पर स्टेप cutting करी थी एक इंच की, वन इंच की, तो उसे यहाँ पर हमें लेना है, ठीक है। और अपनी लेस को नीचे की साइड में रखना है और जो आपका जो हमने स्टेप यानी कि पट्टी कट करी है उसके ऊपर यहाँ पर हम रखेंगे और इस तरह से इसे लगा देंगे। तो चलिए चलते हैं मशीन पे, बताते हैं आपको। यहाँ पर आपको अपनी लेस को इस तरह से रखना है और अपने जो स्टेप है उसको इसके ऊपर रखना है और बहुत अच्छे से इसे दबाते हुए और अपनी stitching कर देना है, ठीक है। इस तरह से आपको ये वाले पार्ट को बना लेना है।
अब यहाँ पर देखिए मैंने इस तरह से दूसरे पार्ट में जो टू इंच की स्ट्रिप थी मैंने यहाँ वहाँ पर stitching कर दी। ये दोनों पार्ट हमारे रेडी हो गए लेफ़्ट and राइट। तो उसे आपस में जॉइन कैसे करना है, तो यहाँ पर हम आ जाते हैं। इस तरह से आपको इसके ऊपर इसको रखना है और जहाँ तक कि आपको ओपन करना है वहाँ तक कि आप इसे छोड़ दीजिएगा और बस इस सिर्फ stitching आपको वहीं तक करना है जहाँ तक कि आपको बंद पार्ट रखना है, यानी कि ठीक है। यहाँ से स्टार्ट कर लेते हैं। चलिए अब हम लोग अपना नेक को बना लेते हैं। तो नेक के लिए मैंने यहाँ पर इस तरह से फैब्रिक को नीचे की साइड में रखा हुआ है और जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है और इसको चलिए cutting कर लेते हैं। तो जो एक्स्ट्रा वाला पार्ट है उसको हम लोग यहाँ पर cutting कर लेंगे। यहाँ पर ये वाला पार्ट हमारा जब cutting हो जाता है तो अपने जो आ, जो हमारा फ्रंट या बैक नेक हम बना रहे हैं उसको हटा देते हैं। फिर उसके बाद टू इंच का करीबन मार्किंग करके या आप अगर ऐसी cutting कर सकते हैं तो ऐसी cutting करके एक राउंड आपको स्टेप cutting कर लेनी है, ठीक है। इस तरह से आपकी स्टेप cutting हो जाए। इसी तरह से बैक and फ्रंट दोनों नेक हमारे रेडी होंगे। तो आप अपना जो नेक वाला पार्ट है उसको सीधे की साइड में रखना है और स्टेप वाला पार्ट उसको ऊपर की साइड में रखना है। तो यहाँ पर बस इसको नॉर्मल से आपको stitching कर देना है पूरे पार्ट में और आपका नेक रेडी हो जाएगा। इसी तरह से जैसे मैंने फ्रंट नेक की cutting करी थी वैसी बैक की भी मैंने यहाँ पर बना लिया हुआ है, ठीक है। आप देख रहे हैं ये मैंने बैक का बनाया हुआ है और फ्रंट को मैंने पूरा फुल बना दिया था। अब यहाँ पर हम लोग शोल्डर्स को ज्वाइन करेंगे। तो शोल्डर्स को ज्वाइन करने के लिए यहाँ पर अपने फ्रंट वाला पार्ट मैंने ले लिया हुआ है, उसको इस तरह से आपको रखना है। यहाँ पर शोल्डर्स के साइड आपको आना है यहाँ पर और जहाँ से आपकी स्टिप ज्वाइंट हुई है वहीं से आपको फ्रंट वाला नेक को रखना होगा और ये वाले पार्ट को ऊपर की साइड में रख के stitching कर देना। इसी तरह से आपको दूसरे साइड भी करना है। तो यहाँ पर हम आपको stitching करके भी आपको समझा देते हैं कैसे आपको रखना है। बैक वाला पार्ट नीचे की साइड में रखना है, फ्रंट वाला पार्ट ऊपर की साइड में रख के आपको इस तरह से stitching कर लेनी है। यहाँ पर हमारा शोल्डर जॉइंट हो गया है इस तरह से दोनों साइड में हमने शोल्डर्स को जॉइंट कर लिया है। अब यहाँ पर हमारा जो फिटिंग वाला पार्ट है उसमें हम लोग करेंगे stitching. यहाँ पर से बस आपको मार्किंग के ऊपर ही आपको stitching करनी है। यहाँ पर हमने ये वाला पार्ट है। अब हम लोग चाक वाला पार्ट को कैसे बनाएंगे, तो चाक वाले में पार्ट में जैसे कि हमें ये इस तरह से गोटा पत्ती लेस लगानी है तो कैसे करनी है। सबसे पहले अपने चाक वाले पार्ट को लेना है और फैब्रिक को नीचे की साइड में रख के आपको अपनी लेस को बिल्कुल साइड में लगाना है। इसी तरह से आपको चारों पार्ट में यानी कि चारों चाकों में लगाना है। फिर उसके बाद अपने फैब्रिक को इस तरह से ऊपर की साइड में लाएंगे। देख आप देखते रहिए कैसे करना है।
ठीक है? और इस तरह से आपको अंदर की साइड में इसे फोल्ड करना है, ठीक है? करीबन हाफ़ इंच का आपका फोल्ड होना चाहिए, लेस सारी अंदर जानी चाहिए। जो इसका सा हल्का सा तिकोना वर्क है, बस आपको वही वाला पार्ट रखना है। इस तरह से जब ये stitching हो जाएगा और ये वाला पार्ट आपका सिर्फ़ बाहर आ जाएगा और फैब्रिक जो है वो अंदर की साइड में चला जाएगा, ठीक है? तो चलिए देखते हैं कैसे, बस इसको आपको stitching कर देना है और ये आपके चाक इस तरह से रेडी हो जाएँगे और लेस भी बहुत ईजी तरीके से लग जाएगी। तो चलिए अब हम लोग अपनी स्लीव्स को बनाते हैं। तो जो आपका फिटिंग वाला पार्ट है उसमें हम लोग stitching कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने इसको stitching कर ली है। अब हमें क्या करना है, इसे लगाना है। बस आपको इस तरह से ही आपको यहाँ पर से इसे ज्वाइन कर देना है डबल पार्ट में रख के। यहाँ पर आ जाते हैं। बस आपको क्या करना है, सिंपल से इस तरह से लेना है और ज्वाइन करते जाना है स्लीव्स में। राउंड स्लीव्स में ये आपकी स्ट्रिप जॉइंट होगी। यहाँ पर देखिए हमने स्लीव्स को बना लिया हुआ है, ये कुछ इस तरह से बनेगा और फिर उसको आपको इस तरह से लुक इसका आ जाएगा। अब हमारी बनी हुई कुर्ती में अपनी स्लीव्स को आर्मोल से हम लोग जॉइंट कर देते हैं और इसका फाइनल लुक आएगा हमारा कुछ इस तरह से। मैंने यहाँ पर कुछ बटन ले लिए हुए हैं, वो भी यहाँ पर मैंने लगा दिए हुए हैं। अगर आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगे तो मेरी वीडियो को लाइक करिएगा। मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल भी सब्सक्राइब करिए। Thank you for watching my video.